दोस्तों, आज मेरा दिमाग इतना खराब है, मेरा मूड इतना खराब है कि मेरा मन भी नहीं किया कि मैं आज अपने प्रोफेशनल कैमरा को ऑन करूँ और उससे वीडियो बनाऊँ, क्योंकि बात कुछ ऐसी है कि यार ये ये हो क्या रहा है एंड्रॉयड में। अभी आपने खबर सुनी होगी कि एंड्रॉयड में वल्नरेबिलिटी पाई गई है, बहुत खतरनाक वल्नरेबिलिटी है। भारत सरकार, एंड्रॉयड, गूगल सबने जारी कर दिए नोटिस कि एंड्रॉयड 12, ध्यान से सुनना, एंड्रॉयड 12, एंड्रॉयड 12L, 13 और इवन 14 जो लेटेस्ट है, इन सभी में वल्नरेबिलिटी पाई गई है। क्वालकॉम, स्नैपड्रैगन, मीडियाटेक, इन सब में वल्नरेबिलिटी पाई गई है। सर्ट इन ने भी ये वार्निंग दे दी है कि इसमें वल्नरेबिलिटी अब क्या क्या में है। देखो, इसका मतलब इसमें एंड्रॉयड फ्लॉज है फ्रेमवर्क में, system kernel, ARM components, Imagination Technologies, MediaTek component, Qualcomm component, Qualcomm close source components. मतलब समझते हो, इसका मतलब है Samsung, Realme, OnePlus, Xiaomi, Vivo, ये सारे ही डिवाइस इसके चंगुल में आ जाते हैं। अब बात यह है कि इसमें वल्नरेबिलिटी आई है और इसके पैचेस भी निकल गए हैं, लेकिन उन्हीं डिवाइस के लिए निकले हैं जिनमें अपडेट्स आते हैं। ऐसे बहुत सारे ब्रांड्स हैं जिसमें अपडेट नहीं आते, ऐसे बहुत सारे ब्रांड हैं जो एंड्रॉयड 12 चला रहे हैं लेकिन उसके बाद कोई अपडेट आने बंद हो गए हैं, उससे बाद में अपडेट नहीं आएँगे। और एंड्रॉयड 12 कोई ऐसी चीज नहीं है कि बहुत प्राचीन चीज है, अभी भी बहुत सारे लोग एंड्रॉयड 12 चला रहे हैं, इनफैक्ट उससे भी नीचे वाला चला रहे होंगे। तो उनमें अगर कोई वल्नरेबिलिटी है या कुछ, तो उनको पूछने वाला कौन है? हम लोग ये बोल देते हैं कि यार एंड्रॉयड बहुत अच्छा है, ठीक है, मैंने बहुत तारीफ की है, मैं तो दोनों की तारीफ की, आईफोन की भी और एंड्रॉयड की सबकी की है, लेकिन इस चीज का क्या? अब मेरे पास बहुत सारे फोन है और लोगों के पास बहुत सारे फोन है, उनमें कोई अपडेट नहीं है, तो वो क्या करें? हर कोई कस्टम रोम तो नहीं डाल सकता, तो वो पंगे में है। अब अगर आप इनमें से किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल करते हो तो अब आपको सबसे जल्दी अपडेट करना चाहिए, क्योंकि ये सबसे खतरे वाली चीज है। मतलब इसमें अगर आप आपके फोन में अगर ऐसी वल्नरेबिलिटी है ना, तो ना तो कोई आप किसी का दिया हुआ लिंक क्लिक कर सकते हो, ना कोई भेजी हुई कोई फाइल डाउनलोड कर सकते हो, ना किसी अननोन वेबसाइट पे जा सकते हो, क्योंकि कोई भी कुछ भी हो सकता है आपके फोन में। बेसिकली अंदर अंदर इतने फ्लॉ हैं कि आदमी मैनुअली तो उन्हें पैच नहीं कर सकता। It is not possible for a common person to patch these vulnerabilities. तो भाई ये तो गया काम से। अब पुराना डिवाइस है तो आप चेंज करो, पैसे नहीं है तो वल्नरेबिलिटी के पास, वल्नरेबिलिटीज के पास साथ जियो। मैं मूड बहुत खराब, आज मैं उनसे बोल बाल भी नहीं पा रहा। तो भाई ये तो हाल है। इसलिए कहते हैं कि यार ऐसे डिवाइस खरीदो, ब्रांडेड चीजें खरीदो जो गारंटी देती हो। जैसे सैमसंग हो गया, एप्पल हो गया, ये थोड़े महँगे फोन आते हैं, स्पेक्स कमजोर देते हैं ये। अरे देखा होगा सैमसंग के फोन आते हैं, इनका ना स्पेक्स इतने कमजोर होते हैं सैमसंग के, के ये जो चाइनीज कंपनियां हैं ना, ये पीछे छोड़ देती है, लेकिन अपडेट की गारंटी नहीं देती। तो भाई अपडेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को ध्यान में दो। सबसे पहले जो भी एंड्रॉइड इस्तेमाल करते हो, कोशिश करो कि जो भी नए अपडेट है उसे कर लो।
और अगर आपके उसमें अपडेट नहीं आते और आपके पास पैसे हैं तो नया फ़ोन खरीद लो। और अगर पैसे नहीं है तो क्रिटिकल चीज़ें, प्राइवेट चीज़ें, बैंकिंग, इस तरह की चीज़ें अपने फ़ोन में मत करो, क्योंकि वो अब सेफ़ नहीं है और उसका कोई समाधान नहीं है। समाधान की मैं बात करूँ तो आप अपडेट कर लेते हो ना तो भी कोई समाधान नहीं है। दुनिया भाई क्या है ये? अपडेट करने के बाद क्या दिक्कत आती है? ये फ़ोन है ना ये ये एंड्रॉइड के ना, अपडेट कर लो, इनकी कैमरा क्वालिटी खत्म हो जाती है। बहुत सारे लोग रिपोर्ट करते हैं, कहाँ कहाँ जाए, क्या करें, कोई सोल्यूशन नहीं है भाई, बस अंधकार में है जीवन, और कुछ नहीं है। तो कर लो भाई, अपडेट होता हो नहीं होता कोई बात नहीं, यही है बस, और कुछ नहीं है। ठीक है, देखते हैं और क्या होता है।